वेलकम बैक तो माई चानल डिलिसेस कुटिंग विस रशुनुट आप लोग अपने शोच रहे हैं मैं गार कीचेन को छोड़के गारेल में क्यों हों क्योंकि आज में मसाला बिंडी बनाने जा रहे हैं इस अपने गारेन से प्रेस बिंडी तोड के लेके जा रहे हैं देखिए मेरे थोटा सा खीचेन गाड़े में और यहां से में अभी बिंडी तोड़ना साथ लेके जा रहे हैं झाल झाल बिंडी तो लिए अग्दम फैस और कितना प्यारा और बदे को क्रीन दिख रहा है और यह मेरा गाडन से है और मैं इसके बाद जा रहे हैं की चर में बिंडी मासालो बना है यहां पर मैंने एक पटाटो ले हूँ जो कि आपके लफ्सना ले आपको चाहिए तो बटाटो आर् कर सकते बना नहीं भी कर सकते और कुछ चप्ट किया हूँ चिली जली हूँ और यहां पर मस्टर्ड और गार्लिक का पेस्ट ले रहे हूँ और दो टमाटो को मैंने उबाल के इसको प्रमाटो का प्यूरी बनाए और कुछ दन्या पाउडर कुछ गरम मसाला ओयल थोड़ा स साइस का ओनियोन को चॉप्ट कर ले एक हूँ और कुछ कॉरियंडर अब चालिए हम स्टार्ड करते मसाला ओयली बनाए अब इसमें थोड़ा सब तेल आड़ करेंगे रिफाइंड ओयल आड़ करेंगे जब यह ओयल गरम हो जाए हम बिंडी को इसमें में बिंडी आड़ कर आड़ करेंगे जब खेंगे जया है अब इसमें प्लेट में रिका रिकाले के तुछ करेंगे बैसी आलो को भी यह फ्रेकर लेकर लेके अब अब निकाल नगे हैं अब में अब मेरे मसाला रेडि हो जाएगा अब सबसे पहला में आलव आट करने के लिए आप आप हैं पुर्सा जीर का तर्काने के एंग इसमा जब किया ओग छिलियाक़ अभी ओन्यां क्वाद जब एंग अभी ओन्यां को हा भादत ब्राउन होना तर ऐसे ही पुरूंगे देखिए अब ही यह ओलेटी ग्राउन ईको चुका है अब हम इसमें मसाला अट करेंगे हाँ स्पून हल्दी पाउडर हाँ स्पून हाँ स्पून चीली पाउडर पहले से प्रिपार करें किती अब हम इसको टमैटो पीडी स्माट करें जब तक हम इसको टमैटो से पेल ना छुट जाए तब तक हम इस वेसे ही घीमी आंग पर प्रिपार करेंगे मौस्टर्ट चिट्स को मैंने पहले से पीश रखेंग। इसमें पैस्ट को हम अब इसमें थोड़ा सा में पाना जालते ही इसको पानी में अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहां पर हम इस पेश्ट को चलने के जाथ से चान लेंगे अब देखिए ऐसे ही इसको बिल्कुल चान लेना है देखिए लेखिए, चान के इसको निकाल को अब लोगों को भीडेश के नियुदे से भीड बोलन लेस दोने लेक हैं झाल कर देखिए का मक्ते ऐसे 10 न हमें अच्छे ॉब से खेनगे बड़ीँ न फ्रैर्ष के तैसमे उयची यह आज़ा एगा खेहें हाप स्पूर, धन्या बडर आट करें, सॉल्ट आट करें, अब ये मसाले को खेया लिटन छोड़ देखें, या अभी बिल्कुल रेडी हो जुगा है, अब ये इतना मस्तिक है, अब इसमें प्रेडी टेल छोटने लगाए तो अब आलू आडू करेंगे, अब आलू को थोड़ी जर के लिए हम पकने के लिए छोड़ देंगे, बस चूटू 3 मिनिस हम पकने के लिए छोड़ देंगे, अब देखें, त्री मिन्स हो चुका है, और ये पटाटो भी चुका है अब आड़ काही आड़ करेंगे, ये अब आड़ करेंगे, तो घ्ली बीक आठी हम अब वी पहले से तैल है तो इसको भी ज्यादा टाइन लगा शूट्र में लिए तो एक दो मिनिश के लिए खूकरने के लिए हम उसको कच़के छोड़़ते ले ख्थेंगे, दोटू 2-3 टीटेवस्कून पानी आड़ करती है तो बस जा दो कि अभी अधी पक चुका है शिक्षीा भात स्कून दराम मसाला खुछी मेरा भी इसमाला मसाला रेडी हुच्टार खाने के लिए अब सकति करते हैं इस सलाप घर में कभी भी बना सकते हैं बनाना बहुत इजी और आपाने और कोई भीदा आ जाया है यह करके घर क Turkish बना सकते जाड़ टाइम टेकिंड में नहीं है बहुत जलिए बना अगर आपको अच्छा लगा तो मेरे चानल को सब्स्प्राइब कीजिए मेरे वीडियो को लाइब कीजिए और आपको चाहिए नीव नीव कुछ रेसिपी चाहिए तो मुझा कोमेट कीजिए तो में आपको लोगों के लिए कुछ नीव रेसिपी रेक्या मुझा थैंक्स को बाची